आज इस वीडियो में हम जानेंगे ओनियन के बारे में ओनियन यानि की इसे कई जगहा पर कांधा भी कहा जाता है इंग्लिस में इसका मेडिकल निम होता है एलियम सीपा और इसे हिंदी में यानि हमारी मात्रभसा में प्याज कहा जाता है आम तोर पर प्याज के कई सारे उप 100 ग्राम में होता है यानि कि अगर 100 ग्राम अगर आप प्याज का शिवन करते हैं तो इसके अंदर अप्रॉक्सिमेटली 30 से 45 कैलरी आपको देखने को मिल जाती है लेकिन ज्यादा तरह ऐसा होता है कि 100 ग्राम प्याज कोई खाता नहीं है और कोई खा भी नहीं पाता है क्योंक आप नैचुरल उसे लीना चाहें तो आपने देखा होगा जब खेतों में प्याज होती है तो उस समय पर प्याज ग्रूइंग फीज में होती है और उस टाइम पर अगर प्याज खाते हैं तो उसका जो निचला हिस्सा है यानि जो प्याज है वो बिलकुल अलग प्रकार के होती है और उपर का जो हिस्सा होता है जिसे हम पत्तियां कह सकते हैं वो अलग प्रकार के होते हैं प्रॉपर ग्रीन होती है और इसके भी कई सारे बेनेफिट होते हैं इसके अंदर एलिसन नामक एक ऐसा इंग्रेंट होता है जो कॉलिस्ट्रोल को कम करने में मदद करता है स इसके साथ में फाइवर्स की बहुत अच्छे मात्रा होते हैं जो हमारे इंटेस्ट्राइन गट के लिए बहुत अच्छा होता है इसके अंदर इनुलिन नामक एक ऐसा इंग्रेडेंट होता है जो हमारे गट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो हमारे अच्छे वैक हड्यों को मजबूत करनी के लिए हड्यों के कॉलेजन होते हैं उनको मजबूत करनी के लिए एलूलिन पाइजाता है जो बहुत um зан करने में बहुत जादा मदद करता है साथ ही साथ इसके अंदर बहुत अच्छे मातरा म मैं vitamin c पाय जाता है जो हमारे skin के लिए बहुत अच्छा होता है इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में ऐसा ingredient होता है जो lycopene को absorb कराता है अब lycopene एक ऐसा antioxidant होता है जो हमारे heart के लिए kidney के लिए brain के लिए liver के लिए all over body के लिए बहुत important होता है हमारी बोडापय को कम करता है बोडापा नहीं दिखने देता है और हमारी स्किन को जवा रखने में मदद करता है जॉइंट्स के लिए बहुत ज़्यादा है तो यह लाइकोपिन जो होता है यह एपजॉर्ब अगर आपको अच्छा कराना हो आपकी बोड़ी में remember as a heart की तरह तो यह हार्ट के लिए टमेटो बहुत अच्छा पाए जाता है लेकोपिनस के अंदर पाए जाता है जो कि हमारी ऑल ओबर हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माला जाता है इसके अंदर बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टीज में ऐसी चीज़ा पाई जाती है जो कैं हमारी स्लीप के लिए बहुत अच्छा होता है अगर किसी को नीद नहीं आ रही है concerned और किसी को प्राभलम को स्लीपिंग हो डिसीज़ूर्स और नीद अच्छी नहीं आती हो से लेह कांधा तक यूज कर सकते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से यह हमारी बोर्डी के लिएوج कांधा की वेनिफेट्स के बारे बात की है कांधा की क्या फायदे होते हैं कांधा खाने के फायदे और नुकसान के बारे में हमने जाना है नुकसान की अगर मात करें थोड़ा सा तो कांधा खाने के कोई जादा नुकसान नहीं होता है इससे केवल आपको आशु जरूर आ सकत है इसके अंदर होता है जिससे कि आपको आसू आना स्टार्ट हो जाते हैं और बहुत सारी ऐसे प्रापर्टी होते हैं से केमिकल होता है जिससे आसू आना स्टार्ट हो जाते हैं तो आई होब यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा और अगर आपको लगता है कि वीडियो important है अगर इस वीडियो ने आपकी help किये है तो जरूर इस वीडियो को दोस्तों के साथ share कीज़ेगा उनकी भी help हो शके और इस वीडियो को like कीज़ेगा और अगर आप चाहते हैं कि हमारी इसी तरह की updates आपको मिलते रहे तो चैनल को subscribe जरूर कीज़ेगा लाल बटन का आइकन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा जरूर उससे दवाईएगा जिससे कि चैनल सब्सक्राइब हो notification आपको मिले और आप हम से जुड़ पाएं मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह किसी ने वीडियो में तब तक लिए नमस्क्राइब नमस्क्राइब जय है